नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रंजन और आप देख रहे हैं your Everyday Guide. और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Nifty Total Market Index के बारे में। क्या है ये इंडेक्स और क्या आपको अपनी इन्वेस्टमेंट्स इस इंडेक्स में करनी चाहिए, आइए देख लेते हैं। तो अभी तक मोस्ट ऑफ द इन्वेस्टर्स ने Nifty 50 index का नाम सुना होगा। Nifty 50 index है इंडियन स्टॉक एक्सचेंज का बेंचमार्क। बेसिकली ये बताता है कि इंडियन स्टॉक मार्केट कैसा परफॉर्म कर रही है और ये कलेक्शन होता है एनएसई स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टेड टॉप 50 कंपनीज का based upon their market capitalisation. तो इसके अलावा मे बी आपने Nifty next 50 index का नाम सुना होगा, आपने Nifty midcap 150 index का नाम सुना होगा, आपने nifty Smallcap 250 index का नाम सुना होगा और nifty microcap 250 index जो कि ज़्यादा फेमिलियर नहीं भी होगा। तो ज़रा एक मिनट रुक के पहले इनका टोटल कर लेते हैं। तो ये हो गया 50 प्लस 50 प्लस 150 प्लस 250 प्लस 250, यानी कि टोटल 750। तो सब मिला के 750 स्टॉक्स का universe based on market capitalisation. तो most of the investors index funds के जरिए या तो Nifty 50 index में अपनी इन्वेस्टमेंट्स करते होंगे या फिर Nifty next 50 index में अपनी इन्वेस्टमेंट्स कर लेते होंगे। लेकिन इन Large cap इंडेक्सेस के साथ साथ ये भी अच्छा रहेगा कि आप अपने पोर्टफोलियो का कुछ exposure mid cap, small cap और microcap में भी रखें। मतलब बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन हाँ 20-30% तक का एलोकेशन एट मैक्स दूसरे मार्केट कैप्स में भी रख लेना अच्छा ही है। अब ये अच्छा क्यों है? क्योंकि देखिए ये जो Large cap इंडेक्सेस होते हैं यानी कि Nifty 50 index और Nifty next 50 index, ये लेस वोलेटाइल और स्टेडी ग्रोथ देने वाले इंडेक्सेस कहलाते हैं, जहां पे इन्वेस्टमेंट्स पे कंपैरेटिवली कम रिस्क रहता है, स्टेबिलिटी अच्छी मिलती है क्योंकि यहाँ पर जो कंपनीज हैं ये वेल एस्टेब्लिश्ड कंपनीज हैं। तो एक तरफ आपको जहां से स्टेबिलिटी अच्छी मिलती है, अगर उस स्टेबिलिटी के साथ साथ ही आप अपना कुछ एलोकेशन अगर जो हाई ग्रोथ सेक्टर्स वाले जो एरियाज हैं जैसे कि mid cap, small cap, micro cap, अगर आप इन सब में भी रख लेते हैं तो आप यहाँ पे on top of large cap कुछ एक्स्ट्रा रिटर्न्स जनरेट कर सकते हैं at the same time keeping your risk balanced in long term. तो क्या इसके लिए आपको Nifty 50 index के अलावा जो तीन चार इंडेक्सेस की हमने बात करी है, जिनको हमने जाना है, क्या आपको अपनी इन्वेस्टमेंट्स उसमें भी करनी पड़ेंगी? तो इससे तो पोर्टफोलियो और भी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है और किस इंडेक्स में कितना पैसा इन्वेस्ट करना है ये भी डिसाइड करना पड़ेगा। तो क्या कोई आसान तरीका नहीं है कि हम एक ही जगह पर अपनी इन्वेस्टमेंट्स कर लें और Large cap से लेकर microcap तक सभी में हमारी इन्वेस्टमेंट्स ऑटोमेटिकली हो जाए? इसका जवाब है सिंपल सा येस, आप आराम से कर सकते हैं और वो भी सिर्फ एक इंडेक्स से, यानी कि Nifty Total Market Index से। तो चीज़ों को यहाँ पर सबसे पहले थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर लेते हैं। देखिए Nifty 50 plus Nifty next 50 plus Nifty mid cap 150 plus nifty Smallcap 250, इन सबको मिला के एक इंडेक्स बनता है जिसका नाम है निफ्टी 500 इंडेक्स, जो कि एनएसई का एक ऑलरेडी एग्जिस्टिंग इंडेक्स है। तो अगर हम निफ्टी 500 इंडेक्स के साथ ऐड कर देते हैं nifty microcap 250 index को, तो ये बन जाता है Nifty Total Market Index, जिसके बारे में हम बात कर ही रहे हैं। तो इस इंडेक्स में अपनी इन्वेस्टमेंट्स करके आपका काम यहाँ पे सिंपल हो जाता है। तो अब इस इंडेक्स को थोड़ा सा डिटेल में समझ लेते हैं, बेसिकली इसका कॉम्पोजिशन, कॉन्स्टिट्यूएंट्स और इसकी परफॉर्मेंस वगैरह को। तो अगर मैं एनएसई की वेबसाइट पे चला जाता हूँ, ये है N S E India dot com और यहाँ पर हम आ जाते हैं अबाउट सेक्शन के अंदर हमारे पास है इंडिसीज, इस पर मैं क्लिक करता हूँ और इंडिसीज के अंदर हमारे पास आ जाते हैं इंडिसीज जो पहले से खुला हुआ था, और इसके अंदर हमें मिलेगा ब्रॉड मार्केट इंडिसीज और यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा Nifty Total Market Index. आप यहाँ पर दूसरे इंडिसीज देख सकते हैं, जो भी दूसरे इंडेक्सेस अवेलेबल हैं। हमें यहाँ पर देखना है Nifty Total Market Index को, तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर हमें मिलेगी download fact sheet dot P D F file. तो मैं इसको यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर अगर मैं थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आता हूँ तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि इस इंडेक्स की जो लॉन्च डेट है, यानी कि ये इंडेक्स इंट्रोड्यूस हुआ था अक्टूबर 13, 2021 में। और जैसे कि हमने जाना, this index will track the performance of 750 stocks covering large cap, mid cap, small cap and micro cap segments, यानी कि all stocks that are part of Nifty 500 index and Nifty micro cap 250 index forms part of the Nifty total market index. और इन सभी स्टॉक्स का जो वेटेज है, ये वेटेज है based upon their free float market capitalization. Free float market cap का मतलब कंपनीज की market value based on publicly held shares. तो मैं अगर थोड़ा सा और स्क्रॉल डाउन करके आ जाता हूँ नीचे की तरफ, तो यहाँ पर हम देख सकते हैं डिफरेंट सेक्टर्स का रिप्रेजेंटेशन कि कौन-कौन से सेक्टर्स यहाँ पर कवर्ड हैं, जिसमें सबसे पहले फाइनेंशियल सर्विसेज है, इसका वेटेज है 27.64% का, फिर है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी 10.26% का एंड सो ऑन। तो आपको यहाँ पे डिफरेंट सेक्टर्स का ऑटोमेटिक Diversification मिल जाता है इनके वेटेज के हिसाब से। फिर हम यहाँ पर टॉप कॉन्स्टिट्यूएंट्स बाय वेटेज देख सकते हैं। यहाँ पर सबसे पहले हमें मिलता है H D F C bank limited, जिसका वेटेज है 6.39% का, फिर है Reliance Industries, I C I C I bank limited and so on. तो ये index obviously large cap heavy index है, क्योंकि अगर हम टोटल स्टॉक मार्केट की बात करते हैं तो कंप्लीट स्टॉक मार्केट में सबसे ज़्यादा वेटेज जो है वो Large cap का ही है, जिसमें जो Large cap का कंप्लीट वेटेज है वो है 70.51% का, Midcap का वेटेज आ जाता है 16.54% का, Smallcap का वेटेज है 9.15% का और फाइनली microcap का जो वेटेज आ जाता है ये है 3.8% का। तो अगर आप अपनी इन्वेस्टमेंट्स इस इंडेक्स में करते हैं तो आपकी इन्वेस्टमेंट्स का जो एलोकेशन है वो बेसिकली इसी तरीके से रहता है, जो कि अपने आप में एक काफ़ी अच्छा ब्रेकडाउन है इन डिफरेंट मार्केट सेगमेंट्स। अगर हम इस इंडेक्स की परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो लास्ट फाइव ईयर्स में इसने रिटर्न्स दिए हैं 19.16% के, अगर हम टोटल रिटर्न्स की बात करते हैं, और लास्ट वन ईयर में इसके रिटर्न्स गए हैं 41.14% के। अब आप भी सोच रहे होंगे कि यार इंसेप्शन डेट तो अक्टूबर 2021 की है, तो यहाँ पर पिछले पाँच साल की परफॉर्मेंस कैसे आ गई? वो ऐसे कि इस इंडेक्स की जो परफॉर्मेंस है ये बैक टेस्टेड है अप्रैल 2005 तक की। अब ये हम कैसे कंपेयर करेंगे कि ये जो रिटर्न्स हमें Nifty Total Market Index से मिले हैं पिछले पाँच साल में, एक साल में, ये अच्छे रिटर्न्स हैं भी या नहीं हैं? तो मैं काम करता हूं, मैं इनको कंपेयर करता हूं Nifty 50 index के साथ। यानी कि अगर हम Nifty 50 index की परफॉर्मेंस को देखते हैं तो ये है Nifty 50 index की फैक्ट शीट, और इसके अंदर हम देखते हैं लास्ट फाइव ईयर्स के रिटर्न्स, तो हमें यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं टोटल रिटर्न्स जो पिछले पाँच साल के हैं ये हैं 16.66%, जो कि Nifty Total Market Index के जो रिटर्न्स थे वो थे 19.16%।
और वहीं अगर हम वन ईयर के रिटर्न्स की बात करते हैं तो Nifty 50 के अंदर वन ईयर के रिटर्न्स हैं 28.49%, जो कि Total Market Index में जो रिटर्न्स थे वो हैं 41.14%। तो अगर हम परफॉर्मेंस को कंपेयर करते हैं तो इस इंडेक्स ने पिछले पाँच साल के रिटर्न्स में और पिछले एक साल के रिटर्न्स में काफ़ी बड़े मार्जिन से Nifty 50 इंडेक्स को बीट किया है। वहीं अगर हम दूसरे स्टैट्स की बात करते हैं, यानी कि स्टैंडर्ड डिविएशन की फॉर एग्जांपल अगर हम बात करते हैं तो ये है पिछले पाँच साल का 18.41 का। वहीं अगर हम Nifty 50 के स्टैंडर्ड डिविएशन की बात कर लेते हैं तो ये है 19.07% का, यानी कि यहाँ पर हमें Nifty 50 का जो स्टैंडर्ड डिविएशन है वो ज़्यादा देखने को मिल रहा है comparing to Nifty total market index. और by the way standard deviation किसी भी इंडेक्स का या किसी भी म्यूचुअल फंड का जितना कम होता है उतना ही बेटर होता है, यानी कि वोलेटिलिटी उस फंड की कम होती है। अगर हम पीई रेशियो की बात करते हैं तो इसका पीई रेशियो है 24.5 का और पीबी है 4.0 का। वहीं अगर हम Nifty 50 की बात करते हैं तो यहाँ पर इसका पीई रेशियो है 22.7 का जो कि कम है और पीबी है 3.85 का जो कि अगेन कम है। और होगा भी क्योंकि Nifty 50 इंडेक्स है कंप्लीटली प्योरली Large cap, जबकि जो Nifty Total Market Index है उसके अंदर Midcap भी है, Smallcap भी है, microcap भी है, फिर भी जो डिफरेंस है ये बहुत बड़ा नहीं है। तो ये हो गया कंप्लीट डेटा। अब बात करते हैं इस वीडियो के लास्ट पॉइंट्स की। तो अगर देखा जाए तो ये एक अकेला इंडेक्स है जो आपको एक क्लियर पिक्चर देता है, या फिर मैं कहूंगा कि एक ट्रू रिप्रेजेंटेशन है इंडियन स्टॉक मार्केट का। तो इस इंडेक्स में डायरेक्टली index fund के थ्रू इन्वेस्टमेंट्स करने का मतलब है पैसिवली पोर्टफोलियो का बैलेंस एलोकेशन और Nifty 50 या फिर Large cap फंड से ज्यादा रिटर्न्स, जैसे कि हमने पास्ट परफॉर्मेंस के बेसिस पे देखा। ऑलमोस्ट ऑल द टाइम इस इंडेक्स ने Nifty 50 इंडेक्स को आउट परफॉर्म किया है। तो करंटली आज के टाइम पे सिर्फ एक ही इंडेक्स म्यूचुअल फंड है जिसके थ्रू आप इस इंडेक्स में अपनी इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं। तो क्या Nifty Total Market Index एक ट्रू इंडेक्स investing है सभी इन्वेस्टर्स के लिए? तो दोस्तों आई होप इस वीडियो के जरिए आपको क्लैरिटी मिली होगी Nifty Total Market Index के बारे में। अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी है, अच्छी लगी है, तो इसको लाइक करके मुझे जरूर बताएं और हाँ, जाते जाते चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। जल्दी ही मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.